कक्षा 8 सब्जेक्ट हिंदी पाठ दस पाठ का नाम है काम चोर तो बच्चो इस पाठ के अंदर ये बताया गया कि इसमें जो घर में बच्चे होते हैं बहुत ज्यादा होते हैं और कोई काम काज में घर में अपने मम्मी पापा की कोई अल्प नहीं करते यहां तक कि उनसे खुद से लेके पानी तक भी वो नहीं पी सकते हैं उसके लिए भी उनको प्रिशान करते हैं तो जो माबा पते वो सोचते हैं कि इन बच्चों को कुछ काम का सिखाया जाए तो उनको कहते हैं भी आज शाम का खाना नहीं मिलेगा आपको अगर आपने कोई काम में मदद नहीं की हिल कर आप से पानी भी नहीं पिया जा सकता तो बच्चे अपनी तरफ से तो काम करने की कोशिश करते हैं लेकिन काम करने की बचाए इस काम को वो चार गुना बढ़ा देते हैं और घर में उदम मचा के चारों तरफ घर की बुरी आलत कर देते हैं, यही इस पार्ट के अंदर बताया गया है अब देखो अपने इसके प्रशन उप्तर करेंगे पहला प्रशन देखो कहानी में मोटे मोटे किस काम की है, किन के बारे में और क्यों कहा गया है कहानी में मोटे मोटे किस काम के है बच्चों के बारे में कहा गया है क्योंकि वे घर के काम काज में जरासी भी मदद नहीं करते थे तथा दिन बर उधम मचाते रहते थे दूसरा प्रशन देखो बच्चों के उधम मचाने के कारण घर की क्या दूर दशा हुई बच्चों के उधम मचाने के कारण घर अस्त वेस्त हो गया मटके सुराईया इदर उदर लुड़क गए घर के सारे बरतन अस्त वेस्त हो गए पशु पक्षी इदर उदर भागने लगे घर में धूल, मिट्टी और किचड का डेर लग गया तीसरा प्रशन देखो या तो बच्चा राज कायम कर लो या मुझे ही रख लो अम्मा ने कब कहा और इसका परिणाम क्या हुआ अम्मा ने बच्चों के द्वारा की गई घर की हलत को देखकर ऐसा कहा था जब पिताजी ने बच्चों को घर के काम काज में हाथ बंटाने को कहा तब उन्होंने इसके विपरीत सारे घर को तहस नहस कर दिया इसका प्रणाम यह हुआ की पिताजी ने घर की किसी भी चीज को बच्चों को हाथ ने लगाने की हिदायत देडाली चोथा प्रशन देखो कामचोर कहानी क्या संदेश देती है यह कहानी संदेश देती है कि बच्चों को घर के कामों से अनभिग नहीं होना चाहिए उन्हें उनके सुभाव के अनसार उम्र और रूची ध्यान में रखते हुए काम कराना चाहिए प्रशन देखो क्या बच्चों ने उचित निड्न लिया की अब चाहिए कुछ भी हो जाए हिल कर फानी भी नहीं पिएंगे बच्चों द्वारा लिया गया नीडने उचित नहीं था क्योंकि स्यम हिल कर पानी ने पीने का निश्चे उन्हें और भी काम चोर बना देगा वे कभी भी कोई काम करना सीख ही नहीं पाएंगे अगे कहाने से अगे छटा प्रशन देखो अपने शमता के अनुरूप किया गया कारे सही और सुचारू रूप से होता है यदि हम अपने घर का काम या अपना नीजी काम नहीं करेंगे तो हम कामचोर बन जाएंगे साता प्रशन देखो भरा पूरा परिवार कैसे सुखद बन सकता है और कैसे दुखद कामचो और कहानी के अधार पर निर्ने कीजिए ये इस कांस्वर भरा पूरा परिवार तब सुखद बन सकता है जब सब मिल जुलकर कारे करे वै दुखद तब बनता है जब सब स्वार्थ भावना से कारे करें कारें को बांटने से किसी दूसरे को काम करने के लिए कहने की जरुरत नहीं होगी और तनाव भी उत्पन नहीं होगे अब इसके आगे यह देखो शब्दर्थ है यह भी आप अपने हिंदी की नोट बुक में करोगे और साफ सफ़ाई से काम करना है